तो आज की इस नए वीडियो में आपको बताने वाला हूं कि एसबीआई में internet banking को कैसे क्रिएट किया जाता है। अगर आप फर्स्ट टाइम जो है internet banking को एसबीआई के साथ चालू करना चाहते हैं तो आज की इस वीडियो को आप कंप्लीट देखते रहिए, क्योंकि मैं पाँच से छः मिनट के अंदर मैं आपको बताने वाला हूं कि कैसे आप internet banking को एक्टिव कर सकते हैं, internet banking को क्रिएट कर सकते हैं, वो भी सिर्फ पाँच मिनट के अंदर। उसके बाद आप जो है internet banking को यूज कर सकते हैं। अगर आप पहले कभी भी ट्राई कर चुके हैं कि internet banking बना लिए हैं तो ये वीडियो आपके लिए नहीं है। जो फर्स्ट टाइम बनाना चाहते हैं internet banking तो वो इस वीडियो को देख सकते हैं। internet banking बनाने के लिए क्या सब ज़रूरी डॉक्यूमेंट है वो भी मैं आपको बताने वाला हूँ। सबसे पहले आपके पास जो है पासबुक एसबीआई का रहना चाहिए। उसके बाद इसके साथ साथ आपको ATM भी रहना चाहिए, वो भी ATM आपका चालू होना चाहिए, जो ATM का पिन बना हुआ होना चाहिए, यानी कि आप निकासी उससे करते हैं, पैसा का लेन देन यानी कि ट्रांजैक्शन जो है आप करते हैं। तो ये दो ही चीज़ काफ़ी है। तो इस दोनों चीज़ की मदद से मैं आपको बताने वाला हूं कि कैसे एसबीआई में internet banking को एक्टिव किया जाता है और रजिस्टर किया जाता है, वो भी सिर्फ पाँच छः मिनट के अंदर। उसके बाद आप यूज कर सकते हैं। तो internet banking बनाने का फ़ायदा क्या है, आप मोबाइल से ही पेमेंट ट्रांसफ़र कर सकते हैं, बिजली बिल रिचार्ज कर सकते हैं, साथ ही साथ आप पासबुक भी निकाल सकते हैं और फिक्स डिपॉजिट भी आप कर सकते हैं या रिकरिंग डिपॉजिट भी कर सकते हैं, कार्ड को मैनेज भी कर सकते हैं। अभी टॉपिक आपके सामने मैं प्रेजेंट किया हूँ, इन सारे टॉपिक पे मैंने वीडियो कवर कर दिया है, यानी कि बना दिया है। अगर आपको कोई ज़रूरत वाली वीडियो है तो नहीं सकते हैं। इसलिए मैं आपको बताता हूं कि कैसे पाँच से छः मिनट में एसबीआई में internet banking क्रिएट किया जाता है। तो दोस्तों अगर ये आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक जरूर कर दीजिएगा और इस चैनल पर आप नए हैं तो सब्सक्राइब कर दीजिए और बगल में जो बेल आइकन है उसे भी आप दबा सकते हैं ताकि आपको लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले मिलता रहेगा। चलिए मैं आपको स्क्रीन पे लेके चलता हूँ, वहीं पे सारा कुछ जानकारी आपको दिया जाएगा।
है सबसे पहले आपको प्ले स्टोर से yono S B I apps download कर लेना है। डाउनलोड करने के बाद आप उसे ओपन कर सकते हैं। ओपन करने के बाद आपके सामने में देखिए कुछ इस तरह का इंटरफेस खुलेगा। तो यहाँ पे एग्जैक्ट कस्टमर के ऊपर आप क्लिक करेंगे, उसके बाद आपको तीन ऑप्शन यहाँ पे देखने को मिलता है। तो यहाँ पे register with my ATM card पे आप क्लिक कर देंगे। तो क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको इंटर सीआईएफ नंबर यहाँ पे देना पड़ेगा, जो कि आपके पासबुक में रहता है, तो यहाँ पे आप दे देंगे। उसके बाद अकाउंट नंबर भी आपके पासबुक में रहता है, तो यहाँ पे इंटर अकाउंट नंबर यहाँ पे दे देंगे। उसके बाद यहाँ पे देने के बाद सबमिट बटन पे आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद आपके रजिस्टर मोबाइल नंबर पे एक ओटीपी आएगा, उस ओटीपी को यहाँ पे आपको इंटर कर देना है। अगर ओटीपी नहीं आता है तो आप रिसेंट ओटीपी पे क्लिक करके जो है दोबारा ओटीपी मंगा सकते हैं। उसके बाद आप नेक्स्ट बटन पे जो है आप क्लिक कर देंगे। उसके बाद आपके सामने में देखिए कुछ इस तरह का इंटरफेस ओपन होता है। तो यहाँ पे ATM card का नंबर आपको यहाँ पे देना पड़ेगा, जो कि ATM के ऊपर में ही लिखा रहता है। उसके बाद ATM का पिन आपको यहाँ पे इंटर करना पड़ेगा, जो भी चार अंक आपने बनाया था।
पिन वो यहाँ पे आपको इंटर करना पड़ेगा। उसके बाद सबमिट बटन पे आपको क्लिक करना है। आपके सामने में देखिए कुछ इस तरह का इंटरफेस खुलेगा। तो यहाँ पे रिव्यू योर बैंक डिटेल्स, तो यहाँ पे एक बार अच्छे से देख लीजिए, तो रिव्यू आप कर सकते हैं। उसके बाद नेक्स्ट बटन पे आप क्लिक कर सकते हैं। तो नेक्स्ट बटन पे क्लिक करने के बाद आपसे सिस्टम पूछता है please create your temporary password. तो यहाँ पे आप जो है टेम्पोररी पासवर्ड जो है यहाँ पे इंटर कर सकते हैं। तो यहाँ पे जो भी आप पासवर्ड बनाएंगे तो यहाँ पे इंटर करेंगे।
उसके
बाद जो है आप सबमिट बटन पे क्लिक कर देंगे। सबमिट बटन पे क्लिक करने के बाद you have successful set your temporary ID and password, same has been sent on your register mobile number. तो आपके रजिस्टर मोबाइल नंबर पे आईडी एंड पासवर्ड सेंड किया गया है, तो आप मैसेज में जाके तो आप चेक कर सकते हैं। उसके बाद ओके पे आप क्लिक कर देंगे। उसके बाद यहाँ पे आपको कुछ इस तरह का इंटरफेस ओपन होता है। तो यहाँ पे देखिए enter your internet banking user name and password और temporary user name and password to proceed. तो यहाँ पे जो भी आपके मैसेज में आया होगा यूज़र नेम वही आपको यहाँ पे इंटर करना पड़ेगा। तो इंटर करने के बाद जो आपने पासवर्ड बनाए थे वही आपको यहाँ पे देना पड़ेगा। उसके बाद आपको सबमिट बटन पे क्लिक कर देना है। तो सबमिट बटन पे क्लिक करने के बाद आप यहाँ पे देख सकते हैं successful you have successful activate your account on YONO. उसके बाद यहाँ पे देखिए गो टू योनो होम पे आप क्लिक करेंगे, जो कि नीचे में एक बटन है। उसके बाद आप यहाँ पे देख सकते हैं कि आपसे पूछा जाता है welcome to SBI YONO, since this is your first visit here change your internet banking password to proceed. तो यहाँ पे फर्स्ट टाइम अगर विजिट कर रहे हैं yono sbi को तो यहाँ पे आपको पासवर्ड चेंज करना पड़ेगा। तो चलिए हम यहाँ पे जो भी आप पासवर्ड देना चाहते हैं यहाँ पे आप दे सकते हैं। उसके बाद कंफर्मेशन के लिए फिर से यहाँ पे आप दे देंगे नीचे में। उसके बाद आप ध्यान रहे कि कैसा आपको पासवर्ड बनाना है। तो मैं आपको थोड़ा सा सजेस्ट कर देता हूँ। आप यहाँ पे देख सकते हैं कि पासवर्ड आपको कैसा बनाना है। यहाँ पे 8 से 20 कैरेक्टर में होना चाहिए। उसके बाद कुछ डिजिट होना चाहिए या स्पेशल कैरेक्टर होना चाहिए। उसके बाद पासवर्ड यहाँ पे इंटर करने के बाद चेंज पासवर्ड पे आप क्लिक करेंगे। तो क्लिक करने के बाद यहाँ पे देखिए सक्सेसफुल आपका हो जाएगा। You have successful change your internet banking password. उसके बाद यहाँ पे नीचे में आपको पूछ रहा है सेट 6 डिजिट एम पिन। तो यहाँ पे आपको जो है एम पिन सेट करना पड़ेगा। तो चलिए हम यहाँ पे सेट एम पिन पे क्लिक कर देते हैं, जो कि नीचे में आपको एक बटन मिलेगा। उसके बाद यहाँ पे कुछ टर्म एंड कंडीशन होगा, तो आप यहाँ पे रीड कर सकते हैं। रीड करने के बाद यहाँ पे टिक लगा देंगे टर्म एंड कंडीशन पे पढ़ के। उसके बाद यहाँ पे नेक्स्ट बटन पे क्लिक कर देंगे। सेट न्यू एम पिन कर सकते हैं, यानी कि 6 अंक का आप जो यहाँ पे पिन बनाएंगे, ताकि बार बार जो है आपको यूज़र नेम और पासवर्ड दे के लॉगिन ना करना पड़े। तो यहाँ पे फिर से जो है री इंटर न्यू एम पिन यहाँ पे बना लेंगे। जो आप ऊपर में दिए हैं वही एम पिन नीचे में देंगे ताकि कंफर्मेशन के लिए। उसके बाद आप नेक्स्ट बटन पे क्लिक कर देंगे। तो नेक्स्ट बटन पे क्लिक करने के बाद आपके रजिस्टर मोबाइल नंबर पे एक ओटीपी आएगा। वो ओटीपी जो है यहाँ पे आपको इंटर करना है। इंटर करने के बाद उसके बाद नेक्स्ट बटन पे क्लिक कर देना है। तो नेक्स्ट बटन पे क्लिक करने के बाद उसके सामने में देखिए कुछ इस तरह का इंटरफेस आएगा। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं congratulation you have successful register. तो यहाँ पे आप ओके पे क्लिक कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे आप देख सकते हैं आपका जो है yono sbi का होम पेज आ जाएगा। तो यहाँ पे अगर आपको बैलेंस चेक करना है तो व्यू बैलेंस पे आप क्लिक कर सकते हैं।
सो दोस्तों, इस वीडियो में मैंने आपको बताया कि कैसे internet banking को क्रिएट कर सकते हैं सिर्फ पाँच से छः मिनट के अंदर, और उसके बाद आप यूज कर सकते हैं। अगर यूज करने में कोई भी आपको परेशानी आता है या internet banking आईडी या यूज़र नेम बनाने में आपको परेशानी आता है तो आप हमें नीचे कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं, आपको जल्दी ही रिप्लाई मिलने का यहाँ पे कोशिश रहेगा। तो दोस्तों, इन पे अगर आप इन फ्यूचर में यूज़र नेम और पासवर्ड अगर आप भूल जाते हैं, इस पे भी मैंने एक ऑलरेडी वीडियो बना चुका हूँ, आप जाके देख सकते हैं। आपके मन में कोई भी सवाल या सुझाव है तो आप हमें कमेंट कर सकते हैं। अगर आप हमसे कुछ पर्सनली बात करना चाहते हैं तो आप हमें इंस्टाग्राम पे भी बात कर सकते हैं, उसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो फिर मिलेंगे किसी एक और नई शानदार वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।